हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि हमें बच्चों को पेट के बल सुलाना क्यों नहीं चाहिए। वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। बच्चे को पेट के बल लेटाने के जितने ज़्यादा फ़ायदे हैं, पेट के बल सुलाने का उतना ही ज़्यादा नुकसान है। एक वर्ड यूज़ किया जाता है SIDS, यानी कि सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम। यह अनएक्सप्लेन्ड डेथ कही जाती है। जब हम बच्चे को सुलाते हैं और वो अगर पेट के बल सो जाता है तो उससे कई बार ऐसा होता हुआ है कि बच्चे की नींद में ही डेथ हो गई है, क्योंकि मैट्रेस बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है और जब बच्चा अगर पेट के बल सोता है तो हो सकता है उसकी नाक दब जाए, उसका मुंह दब जाए और बच्चे को ब्रीथ लेने में परेशानी हो और बच्चे को सफोकेशन हो सकता है, उससे बच्चे की डेथ तक हो सकती है। इसलिए फॉरेन कंट्रीज़ में कुछ समय पहले तक टमी टाइम को बैन कर दिया गया था, यानी कि बच्चे को आप पेट के बल बिल्कुल ना लेटाएंगे ना सुलाएंगे। लेकिन बच्चे के डेवलपमेंट काफ़ी स्लो हो गया, क्योंकि अगर आप बच्चे को टमी टाइम देते हैं तो उससे क्या होता है, बच्चे का मसल डेवलपमेंट होता है, हेड फ्लैट होने से बचता है और हेड कंट्रोल करना बच्चे को आता है। और तो इस कारण फिर वापस शुरू किया गया, लेकिन स्ट्रिक्टली बोला गया कि आप जब जाग रहे हो, आपके आप जब बच्चे के साथ में हो, बच्चा जब जाग रहा हो, तब आप एक फ्लैट सरफेस सरफेस पर ही बच्चे को, यानी कि मैट्रेस पे नहीं देना है टमी टाइम कभी भी बच्चे को। आप बच्चे को टमी टाइम दीजिए, पेट के बल लेटा के उसे के साथ प्ले कीजिए, पर सोते हुए बच्चे को कभी भी पेट के बल नहीं सोने दीजिए। एक साल से छोटे बच्चे में नहीं तो SIDS से उसकी डेथ हो सकती है। तो इसलिए हमें बच्चे, एक तो बच्चे की जो भी मैट्रेस यूज़ कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट यूज़ मत कीजिए। इस बात का विशेष ध्यान रखिए कि कोई सॉफ्ट टॉय या ऐसा कुछ तो उसके पास में नहीं रखा रह गया है जिससे बच्चे को सफोकेशन हो जाए। और जब बच्चे के पास में आप रात में सोएं तो इस बात का ध्यान दीजिए कि बच्चा पेट के बल ना सोए, तो उससे क्या होगा, आपका बच्चा चाहता है तो आप उसे करवट दिला के सुला सकते हैं, पर पेट के बल मत सुलाइए, नहीं तो हो सकता है कि उसको सफोकेशन हो जाए और इस तरह से उसको कोई हमें उसको नुकसान हो जाए। तो इसलिए हमें बहुत सावधानी रख के बच्चे को हमेशा, एक साल तक के बच्चे को तो हमेशा ही आपको सीधे पीठ के बल सुलाइए जब वो सो रहा हो। और जब दिन में आप टमी टाइम दें तो ज़रूर आप उसको पेट के बल लेटा सकते हैं, पर पेट के बल आपको सुलाना बिल्कुल भी नहीं है।
Please subscribe.